आप सबको मेरा नमस्ते, साइड लाइन होल्ड में आपको क्या करना है कि यह जो बच्चा है, जैसे माँ सो रही है, ठीक है? तो अगर सपोज मा लेफ साइड से दूद ला रही है, तो मा अपने लेफ साइड पे सोएगी, ठीक है? और बच्चे को जैसे मैंने बताया है, वैसे ही उसको सीधा रखना है और एकदम नस्दीक रखना है, मा का जो पेट है उससे बहुत नस्दीक रखना है, और ऐसे लाना है कि बच्चे का जो सिर है, वो निपल के उपर ना जाए, ठीक है? निपल के नीचे होना चाहिए, उसका मूँ का भाग है, वो निपल के नीचे की तरफ होना चाहिए, जितना नीचे होगा उतना वो नीचे का काला भाग बच्चे के मुमें जाएगा, और एक पूरा सा प्रोसेस है, वो आपको प्रोसेस देखना है कि पहले कौन सा हाथ कैसे कि पूरा प्रोसेस अंचली हम लोग ने दिखायो हुआ है बहुत ही इंपोर्टन होलले है विकूर्स रात में जबी मधर बहुत थकी होई होती है तो उसके लिए ये साइडलायन भोल बहुत महतो होटा है कभी-कभी क्या होता है कि पहले दो दिन, अगर मा बहुत थकी हुई है, तो शिकन आराम से साइड लाइन होल में दूद पला सकती है, यही ध्यान रहे कि बच्चे का पेट बिल्कुल मा का जो पेट है, वहां पे दम नस्ती जुड़ा होना चाहिए, और बच्चा बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में होना चाहिए और उसकी जो गर्दन है वो बाहर की तरफ थोड़ी मुड़ी होनी चाहिए, तो यह जो बाहर की तरफ जो मुड़ी है, यह बहुत important है, ठीक है, तो यह तो आपका हो गया side line है, एक तरफ लेट कर स्टन पान कराने की पकड़ के spoken tutorial में आपका स्वागत है, इस tutorial में ह स्टन पान कराने का पूरा तरीका, आइए शुरू करते हैं, पूरी दुनिया में माएं कई तरह से शिशू को स्टन पान कराती हैं, जैसा कि एक पहले tutorial में बताया गया है, मा और शिशू के लिए सबसे सही पकड़ वही है, जिसमें मा और शिशू दोनु को स्टन पान के प आइए एक ऐसी पकड़ सीखते हैं, जिसमें एक तरफ लेट कर स्टन पान कराया जाता है, इस पकड़ को तभी सुझाया जाता है, अगर मा रात को स्टन पान करा रही हो, या फिर मा का प्रसव के लिए ओपरेशन किया हो, या अगर मा ठकी हो स्टन पान से पहले मा को अपने हाथ साबुन और पानी से धोक कर अच्छे से सुखाने चाहिए, फिर उसे एक गिलास उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी पीना चाहिए, स्टन पान कराती माओं में तकरीबन साड़े साथ सो से साड़े आठ सो मिलिलीटर दूद बनता है, इस असलिए उन्हें रोज जादा पानी पीना चाहिए, फिर मा को उस स्टन से कपड़ा हटाना चाहिए, जिस से वह दूद पिलाएगी, ध्यान दें कि अपनी ब्रा या बलाउस का दबाव स्टन पर ना डालें, अब मा को उस स्टन की तरफ आराम से लेटना चाहिए, जिस से वह पिलाने वाली हो, अपने सर के नीचे उसे तकिया रखना चाहिए, और अपनी टांगों के बीच में भी, ताकि वह नीद में लुड़क न जाए, इस चित्र में मा शिशु को अपने दाईं स्टन से दूद पिलाएगी, इसी लिए वह अपने दाईं तरफ लेटी है, अ उसका पेट हलके से मा के शरीर से दबे, और मा जिस तरफ लेटी हो, उसी हाथ से शिशु के पीठ को सहारा दे, इस चित्र में मा ने शिशु के पीठ को दाईं हाथ से सहारा दिया हुआ है, शिशु को अपने और करीब रखने के लिए मा उसकी पीठ के पीछे एक तकिया र जैसे शिशु को मा के स्थन तक पहुंचने में कम कोशिश करनी होगी, इसलिए शिशु को स्थन से गहराई से जुड़ने में आसानी भी होगी. याद रखें, मा को अपनी पीठ जुखाकर शिशु के मूँ तक स्थन नहीं ले जाना चाहिए, इससे शिशु के पेट और मा के शरीर के बीच की दूरी बढ़ेगी, उसे अपनी पीठ हमेशा सीधी रखनी चाहिए और शिशु को स्थन पर लाना चाहिए. ध्यान देने वाली दूसरी जरूरी बात है कि शिशु के पूरे शरीर को किस तरह पकड़ा गया है. आपने देखा होगा, जब हम खाना खाते हैं तो हमेशा हमारा सर, गर्दन और शरीर एक ही दिशा में होते हैं. उसी तरह शिशु का सर, गर्दन और शरीर स्थन पान करते हुए एक ही दिशा में होने चाहिए. इससे शिशु के लिए दूद निगलना आसान होगा. अब हम शिशु के शरीर की स्थिती के बारे में तीसरी ध्यान रखने वाली बात करेंगे, जो है मा को अपने हाथ से शिशु के शरीर को सहारा देना चाहिए. नहीं तो शिशु को स्तन से गहराई से जुणने के लिए जादा कोशिश करनी पड़ेगी. अब हम देखेंगे शिशु के नाक और ठोड़ी की स्थिती. शिशु की नाक हमेशा निपल के सीध में होनी चाहिए. और ठोड़ी आगे की तरफ स्तन के करीब. इससे शिशु एरियोला के निचले हिस्से का जादा भाग मुँ में ले पाएगा. और अपने निचले जबड़े से अच्छे से जादा दूद पी पाएगा. याद रखें, एरियोला निपल के आसपास का काला भाग है. शिशु को सही स्थिती में पकड़ने के बाद हम सीखेंगे स्तन को कैसे पकड़ा जाए. अपने दूसरे हाथ की उंगलियों से मा को स्तन को एक तरफ से आधे चांद के आकार में पकड़ना चाहिए. इस चित्र में मा अपने बाएँ हाथ से अपना दाया स्तन पकड़ेगी. स्तन को पकड़ने वाली उंगलियां हमेशा शिशु के होंटों की दिशा में होने चाहिए. क्यूं? आईए समझें इस उधारन से. जब हम वड़ा पाव या बर्गर खाते हैं तो हमारे होंट आडे खुलते हैं. हम वड़ा पाव या बर्गर को आडा इसी ले पकड़ते हैं ताकि उसका बड़ा हिस्सा खा पाएं. यहां अंगूठा और उंगलियां होटों की दिशा में हैं. अगर वड़ा पाव या बर्गर को सीधा पकड़ें तो हम उसका बड़ा हिस्सा मूँ में नहीं ले पाएंगे. उसी तरह शिशु के होटों की दिशा देखिए. उसके होंट आडे हैं. इसी लिए उंगलियों और अंगूठों की स्तिथी स्तन पर आडी होनी चाहिए. इस से शिशु को अपने मूँ में एरियोला के निचले हिस्से का एक बड़ा भाग लेने में मदद मिलेगी. इसके अलावा मा का अंगूठा और उंगलियां शिशु के मूँ की दिशा में होने के साथ साथ निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर होने चाहिए. अगर हम वड़ा पाव या बर्गर खाते हुए उसे मूँ के करीब रखेंगे तो हमारी उंगलियों की वज़े से हम उसका बड़ा हिस्सा मूँ में नहीं ले पाएंगे. और अगर दूर रखेंगे, तो उसके आकार की वज़े से मूह में नहीं ले पाएंगे. इसलिए हम उसे सही दूरी पर रख कर उसका एक बड़ा हिस्सा मूह में ले पाएंगे. उसी तरह जैसा इस चित्र में दिखाया गया है, शिशु के लिए भी सही दूरी निपल से तीन उंगलियां हैं. इस दूरी से मा की उंगलियां शिशु को अपने मूह में एरियोला का निचला हिस्सा लेने से नहीं रोक सकेंगी. और मा सिरफ निपल को नहीं दबाएगी, जिस वज़े से बहुत कम दूद निकलेगा. मा एरियोला के नीचे के दूद की बड़ी नलियों को दबाएगी, जिस से ज़ादा दूद निकलेगा. और स्तन को सही तरह पकड़ेगी, ताकि शिशु स्तन से गहराई से जुड़ पाएगा. एक और बार वड़ा पाओ या बर्गर के उधारन की बात करते हैं. वड़ा पाओ या बर्गर को सही तरह पकड़ कर हम उसे दबाते हैं, ताकि उसका एक बड़ा हिस्सा मूँ में ले पाएगे. ठीक, उसी तरह मा को भी स्तन को एक तरफ से आधे चांद के आकार में हलके से दबाना चाहिए. इससे शिशु को स्तन का बड़ा हिस्सा मूँ में लेने में मदद मिलेगी. पर याद रहे, मा को अपना स्तन कैंची के आकार में पकड़ कर नहीं दबाना चाहिए. स्तन को कैंची के आकार में पकड़ कर दबाने से उस पर चोट लगेगी और उपर या नीचे की तरफ मुड़ेगा और शिशू स्तन से गहराई से नहीं जुड़ पाएगा अब शिशू एक तरफ लेट कर स्तन पान कराने के लिए पकड़ा गया है और स्तन से जुड़ने के लिए तैयार है स्तन से शिशू का सही जुड़ाव इसी श्रिंखला के अन्य टुटॉरियल में बताया गया है जैसे ही शिशू स्तन से गहराई से जुड़ जाता है तब मा स्तन से अपना हाथ हटा सकती है उसे इस हाथ से शिशू की पीठ को सहारा दे कर उसे करीब रखना चाहिए और उसे अपना दूसरा हाथ शिशू की पीठ से हटा कर नब्बे दश्मलब में अपने शरीर के साथ रखना चाहिए अपनी कोनी को मोड कर उसे वो हाथ तकीए के नीचे रखना चाहिए इस चित्र में दिखाये जाने वाली माने अपने दाएं सतन को बाएं हाथ से छोड़ दिया है अपने बाएं हाथ से उसने शिशू की पीठ को पकड़ कर अपने करीब रखा है और दाएं हाथ को शिशू की पीठ से हटा लिया है उस हाथ को 90 दश्मलव में अपने शरीर के पास रखा है, उसकी दाई कोहनी मुड़ी हुई है और दाया हाथ तकिये के नीचे है पहले स्थन से पिलाने के बाद अगर मा को दूसरे स्थन से पिलाना हो तो उसे दूसरी तरफ लेटना पड़ेगा इस चित्र में मा अपने बाई और लेटी है ताकि बाई स्थन से पिला पाए यह टुटोरियल यहीं समाप्त होता है, IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ, हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद मैं अभी आपको laid back hold क्या है वो में मैं सिखाऊंगी तो laid back hold में आपको क्या करना है कि laid back hold मतलब बच्चा मा ऐसे थोड़ी लेटी हुई है, पूरी लेटी हुई नहीं है बिल्कुल जैसे you know, bed है, bed पे पीछे तक्या रखा हुआ है, तो मा थोड़ी थकी हुए है तो she can just kind of lie down laid back hold में और बच्चा बच्चे को वो सीधा चाती पे ला सकते हैं यही concept है आपको धिहान में रखना है कि बच्चे के जो गर्दन है वो थोड़ी बहाद की तरफ मुड़ी होनी चाहिए और वो बच्चे को इस तरह दूप पिला सकते हैं तो पूरा same concept है लेकिन बच्चा भी सीधा आ रहा है क्योंकि वो थोड़ी लेटी हुई है तो बच्चा ऐसा सीधा रहा है तो वो उसको लेड़ बाद पोलते हैं अगर बच्चे ठीक तरह से मुझ खोल रहा है बहुत अच्छे तरह से मुझ खोलना है तो कभी-कभी आपको इस तन को लेड़ बाद में पकड़ने की ज़रूत नहीं होती है लेकिन आपको लगे कि अगर चाती बड़ी है तो अगर आप पोल्ड करेंगे तो बच्चे के ल बच्च होना, लेच करना इजी हो जाएगा तो वो तो हो गया आपका लेड़ बाद होल है तो थेंक्यू सो मुझ आप सबको मेरा धाया तेक लगाकर स्टन पान कराने वाली पकड़ के स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे स्ट स्टन पान की सही पकड़ को चुनना स्टन पान से पहले मा की तैयारी और टेक लगाकर स्टन पान कराने का तरीका आईए शुरू करते हैं पूरी दुनिया में माएं कई तरह से शिशूओं को स्टन पान कराती हैं जैसा की एक पहले टुटॉरियल में बताया गया है मा और शिशू के लिए सबसे सही पकड़ वही है जिसमें मा और शिशू दोनों को स्टन पान के पूरे समय आराम मिले मा के स्टन से शिशू गहराई से जुड़े और उसे काफी दूद मिले आईए एक ऐसी पकड़ सीखते हैं जिसमें मा टेक लगाकर स्टन पान करा सकती है टेक लगाकर स्टन पान तभी सुझाया जाता है जब क्रॉस क्रेडल या क्रेडल पकड़ से शिशू का स्टन से गहरा जुड़ाव हो पाना मुश्किल हो या मा को बड़े स्तन हो, या उसे कमर का दर्ध हो, या वो ठकी हुई हो. याद रखें, स्तनपान से पहले मा को अपने हाथ अच्छे से धो कर सुखाने चाहिए. फिर उसे एक गिलास उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी पीना चाहिए. स्तनपान कराती माओं में तक्रीबन साड़े साथ सो से साड़े आठ सो मिली लिटर दूद बनता है, इसलिए उन्हें रोज जादा पानी पीना चाहिए. फिर मा को उस स्तन से कपड़ा हटाना चाहिए, जिससे वह दूद पिलाएगी. ध्यान दें कि अपने ब्लाउज या ब्रा का दबाग स्तन पर न पड़े, फिर मा को आराम से फर्ष या फिर बिस्तर पर लेटना चाहिए. उसके सर, गर्दन और उपरी पीट को तक्यों का सहारा होना चाहिए. अब मा तैयार है, आए सीखे शिशु को सही तरह से कैसे पकड़ते हैं. जिस स्तन से दूद पिलाना हो, मा उसी तरफ के हाथ से शिशु के सर को पकड़े. और शिशु के सर का निचला हिस्सा अपने दूसरे हाथ के अंगूठे और उंगलियों से पकड़े. चित्र में दिखाये जाने वाली ये मा अपने दाएं स्तन से दूद पिलाएगी. इसलिए उसने शिशु के शरीर को दाएं हाथ से पकड़ा है. उसने अपने बाएं हाथ के अंगूठे और उंगलियों से शिशु के सर का निचला हिस्सा पकड़ा है. अब हम शिशु के सर को पकड़ने के लिए मा के अंगूठे और उंगलियों की सही स्तिती देखेंगे. मा का अंगूठा शिशु के एक कान के पीछे और उसकी उंगलियां शिशु के दूसरे कान के पीछे होने चाहिए. उसे अंगुठा या उंगलियां सर से गर्दन पर नहीं लानी चाहिए उसे अपने हाथ से शिशु के सर के नीचे दबाब नहीं डालना चाहिए इस से शिशु आराम से स्थन्पान कर पाएगा अगला हम सीखेंगे की कैसे शिशु के शरीर को सही स्तिति में रखें शिशु को मा के शरीर पर इस तरह रखें कि उसका पेट मा के पेट पर हो और उसका सर मा के स्तन के पास शिशु और स्तन में फासला कम हो तो उसे स्तन तक पहुंचने में मदद मिलेगी और शिशु को स्तन से गहराई से जुड़ने में आसानी होगी दूसरी खास बात है कि शिशू के शरीर को किस तरह पकड़ा गया है जब हम खाना खाते हैं तो हमेशा हमारा सर, गर्दन और शरीर एक ही दिशा में होते हैं उसी तरह शिशू का सर, गर्दन और शरीर स्तनपन कराते हुए एक ही दिशा में होने चाहिए इससे शिशु के लिए दूद निगलना आसान होगा याद रखे शिशु को मा के शरीर पर किसी भी दिशा में रख सकते हैं पर जरूरी ये है कि उसके शरीर का सामने का पूरा भाग मा के शरीर के सामने के भाग पर होना चाहिए और वो स्तन तक आराम से पहुंच पाए अब शिशू के शरीर की स्थिथी के बारे में तीसरी ध्यान रखने वाली बात करेंगे जो है मा को शिशू के पूरे शरीर को सहारा देना चाहिए नहीं तो शिशू को स्तन से गहराई से जुड़ने के लिए जादा को शिश करनी पड़ेगी अब हम देखेंगे शिशू के नाक और ठोड़ी की स्थिती शिशू की नाक हमेशा निपल के सीड में होनी चाहिए और ठोड़ी आगे की तरफ स्तन के करीब इसे शिशू एरियोला के निचले हिस्से का ज़ादा भाग मुझ से पकड़ पाएगा और अपने निचले जब्रे से अच्छे से ज़ादा दूद पी पाएगा ध्यान दे एरियोला निपल के आसपास का काला भाग है अब शिशू टेक लगाकर स्तन पान वाली पकड़ की स्तिथी में है और स्तन पान के लिए तैयार है इस पकड़ में शिशू का कुदरती रूप से मा के स्तन से गहरा जुड़ाव होता है शिशु का स्तन से गहरा जुड़ाव इसी श्रिंकला के अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है जैसे ही शिशु का स्तन से गहरा जुड़ाव होता है मा उसके सर के नीचे से अपना हाथ निकाल कर दोनों हाथों से उसके शरीर को सहारा दे सकती है इस थिती में मा आराम से टेक लगा कर स्तनपान करा सकती है अब ये टुटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद हम आपसे लेती है